Hi everyone, I welcome you all to our channel. तो हम फ़र्स्ट जुलाई 2020 की करंट अफेयर्स देख लेते हैं। Indian Express न्यूज़ देखने से पहले हम जो फैक्चुअल न्यूज़ है वो देख लेते हैं। तो आज फ़र्स्ट जुलाई को डॉक्टर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है, हैप्पी डॉक्टर्स डे। ये क्यों किया जाता है? क्योंकि इस दिन बर्थ एंड डेथ एनिवर्सरी होती है डॉक्टर विधान चंद्र रॉय की, ठीक है। डॉक्टर विधान चंद्र रॉय कौन है? ये प्रोमिनेंट फिजिशियंस हैं और the first national doctor day was celebrated in July 1991, ठीक है। पहला जो डॉक्टर डे मनाया गया 1991 को मनाया गया। और डॉक्टर्स डे के साथ साथ आज कौन सा डे है? जीएसटी डे भी है, ठीक है। GST goods and services tax day. क्यों? क्योंकि फ़र्स्ट जुलाई 2017 को ही ये अक्रॉस इंडिया ये एप्लीकेबल हो गया था 2017 में, ठीक है। और फिर 2018 में फ़र्स्ट जुलाई 2018 में पहला जीएसटी दिन मनाया गया था। और फ्रांस जो था पहली ऐसी कंट्री है जीएसटी को इम्प्लीमेंट करने वाला 1954 में, ठीक है, 1954 में। और यहाँ अगर इंडिया की बात करें तो जीएसटी बिल को रेटिफाई करने वाला कौन सा स्टेट था? असम था, ठीक है, असम। लेकिन अगर पूछा जाता है कि किस, कौन से स्टेट ने पास किया था सबसे पहले जीएसटी, तो तेलंगाना, ठीक है, तो तेलंगाना। और हमारा कौन सा मतलब मॉडल जीएसटी का हम फॉलो कर रहे हैं इंडियन, तो Canadian dual model. Constitutional amendment bill की अगर हम बात करें तो वन हंड्रेड फिफ्टीन है to GST introduced in the Lok Sabha. GST का जो अमेंडमेंट एक्ट था वो वन हंड्रेड एट वन था एंड जो कॉन्स्टिट्यूशनल बिल था वन हंड्रेड सेकेंड था, ठीक है, one twenty second. And GST council article 279, उसके बाद जीएसटी काउंसिल का गठन होता है तो 279 ए में इसकी बात की गई है कि एक जीएसटी काउंसिल होगी that will be headed by union finance minister, जो अभी कौन है एट प्रेजेंट निर्मला सीतारमन के द्वारा की जाती है। And 40 GST council meeting chaired by finance minister. तो government has lowered the GST on electrical vehicles 12%। तो ये कुछ फैक्चुअल न्यूज़ थी जो इंपॉर्टेंट थी जानना। नेक्स्ट हम Indian Express देख लेते हैं। तो सबसे पहले China data sharing law की issue apps get 48 hours to clarify. तो कल ऑलमोस्ट uh, सारी जो ऐप्स थी that went inactive in Indian मतलब प्ले स्टोर से वो चली गई थी सारी ऐप। और <clears throat> अभी जो है ये बोला जा रहा है कि uh, मतलब जो भी ये ऐप्स के ओनर हैं और जो ऐप्स हैं तो ये 48 आवर्स इनको दिए गए हैं कि कोई भी क्लैरिफिकेशन अगर चाहिए किसी भी इशू से रिलेटेड तो ये दे सकते हैं, ठीक है। अब ये जो इनिशिएटिव था ये कब फिफ्टी नाइन ऐप्स को चाइनीज़ ओरिजिन के पूरी तरह से बंद कर देना, ये क्या था? आईटी एक्ट, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट का जो सेक्शन 69 ए है उसके तहत किया गया था। इसमें भी कुछ रूल्स हैं कि procedure and safeguards of blocking of access of information by public rules 2009। तो यहाँ पे ये इनिशिएटिव लिया गया। ये हमारा मतलब डाटा चोरी करके जो चाइनीज़ ऐप है, चाइना है, उनको मतलब दे रहा था अनऑथराइज तरीके से। तो डाटा थेफ्ट यहाँ पे हो रहा था, डाटा चोरी ना हो, हमारी नेशनल सिक्योरिटी जो साइबर स्पेस है वो सिक्योर रहे, ठीक है। अब हुआई जेटी, उसी के बाद दूसरे दिन क्या है, जो फेडरल कम्युनिकेशन कमीशन है जो यूएसए में, तो इन्होंने चाइना को फॉर्मली डेजिग्नेट किया है, जो यहाँ की जो हुआई टेक्नोलॉजी को कंपनी है और जेटी कॉप है कि ये भी क्या कर रहे हैं, यूएस की नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट पहुँचा रहे हैं, तो इस वजह से ये क्या है, इनको बैन करेंगे। We can not and will not allow the Chinese Communist Party to exploit network vulnerabilities and compromise our critical communication infrastructure, ठीक है। तो ये चीज़ बोली गई। यहाँ पे L A C de escalation talks stretch, armies prepare for the long haul. तो ये जो अभी fourteen corps commander lieutenant general Harinder Singh और जिनजियांग के जो मिलिट्री रीजन के कमांडर है मेजर जनरल लियू लिन के बीच में जो डिसंगेजमेंट को लेके, एस्केलेशन को लेके जो बातचीत चल रही है, तो वो अभी कहाँ पे चल रही है, चुशुल में। ये Indian side of L A C है बॉर्डर पॉइंट। और इससे पहले जो सिक्स जून और ट्वेंटी टू जून को चली थी वो Chinese side of L A C में चली थी, that was in Moldo, ठीक है। तो ये दो लोकेशन भी पता होनी चाहिए। यहाँ पे जो है poor hardest hit P M extends free ration until November, ठीक है। तो जो किसके तहत ये किया गया है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, ठीक है, P M G K A Y for eighty crore people. तो अस्सी करोड़ लोगों के लिए क्या मिलेगा, जो इंडियन के जो गरीब लोग हैं इंडियंस, तो उनको पाँच के जी का फ्री राइस और वीट दिया जाएगा और वन के जी का चना दिया जाएगा, ठीक है। वन के जी चना और फाइव के जी का गेहूँ और चावल इनको दिया जाएगा। और पाँच मंथ के लिए ये क्या कर दिए, एक्सटेंड कर दिया गया इस स्कीम को, ठीक है। तो ये फ्री में मिलेगा, फाइव मंथ एक्सटेंशन, तो यही है इसमें। एंड नेक्स्ट न्यूज़ देख लेते हैं। TikTok went inactive in India at six P M, ठीक है। ये सारे जो कुछ एक्टर हैं बहुत ज़्यादा फेमस जो हो गए थे टिकटॉक से, मुजीब खान, अदनान शेख, तो ये कह रहे हैं कि एप्लीकेशन जो है is banned not talent, talent होगा तो कहीं और उनको फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है न्यूज़ देख लेते हैं क्या इंपॉर्टेंट है। Day after Delhi denial Imran stresses attack done by India. तो अभी जो कराची का जो पाकिस्तान में स्टॉक एक्सचेंज है, एक्सचेंज बिल्डिंग है वहाँ की कराची में, तो वहाँ पे क्या था, सिक्योरिटी गार्ड की मतलब अटैक हो गए थे, तो उस, उसके साथ साथ पुलिस वाले भी वहाँ पे मर गए थे, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्लेम लिया था the Balochistan liberation army ने बोला था कि उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली थी इस अटैक की, लेकिन ये जो ग्रुप है is banned in Pakistan, UK and US, ठीक है। लेकिन what happened in Mumbai, इन्होंने हम पे सीधा सीधा ये आरोप लगा दिया इमरान खान ने, जो पाकिस्तान सरकार है, कि इंडिया ने मतलब ये टेररिस्ट अटैक कराया है कि जैसे मुंबई में हुआ था वैसे ही वो हमारे साथ करना चाहते हैं। They wanted to spread uncertainty, we have no doubt this was done by India, ये कहना है, ठीक है, नेशनल असेंबली में कहा। But our security forces averted a big tragedy as the terrorist were carrying heavy arms and ammunition to take the people hostage. और Pakistan can not shift the blame, ये हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं अनुराग श्रीवास्तव स्पोक्स पर्सन, इनका कहना है कि Pakistan can not shift the blame on India for its domestic problems. तो उनकी ये अपनी प्रॉब्लम है क्योंकि ये विद इन पाकिस्तान में जो सेपरेटिस्ट ग्रुप है, ठीक है, बलूचिस्तान में, उनके ही मिलिटेंट्स ने ये किया है, तो इंडिया का इसमें ऐसा कोई भी हाथ नहीं है। और minister description of the global terrorist, अभी जो था इमरान खान ने मतलब क्या बोल दिया था ओसामा बिन लादेन को शहीद के तौर पे दिखाया है ना, तो जो भी मतलब बिल्कुल भी सही नहीं था। एटलीस्ट हमारे यहाँ हम टेररिस्ट को इस तरह से डेजिग्नेट नहीं करते, शहीद का दर्जा नहीं देते। India starts to reach out Jaishankar dials counterpart at France. तो अभी हम फ्रांस uh, से भी बातचीत करेंगे। एंड जब फ्रांस से uh, आता है, मतलब हमारे रिलेशन आते हैं इंडिया और फ्रांस के, तो जैसे एस फोर हंड्रेड की बातचीत हमारी किससे होती है, रशिया के साथ होती है, तो फ्रांस के साथ रफेल फाइटर एयरक्राफ्ट की होती है, ठीक है। तो नेक्स्ट मंथ तक वो मिल जाएँगे। And the war jets will come fitted with Meteor long range air to air missile which are expected to boost the capabilities of the Indian air force, ठीक है। बाकी के जो और कंट्रीज़ है जैसे मॉस्को है, तो वहाँ पे हमारे डिफेंस मिनिस्टर ऑलरेडी जा चुके हैं और international agenda of mutual interest were discussed है ना, वहाँ पे जो मीटिंग हुई थी सेवेंटी फिफ्थ वहाँ के जो वो परेड भी हुई थी। और इसके अलावा जो Germany as a key partner is on the U N S C as a non permanent member and holds the U N S C presidency for the month of July, ठीक है। बाकी इन सारी कंट्रीज़ का भी इंडिया को सपोर्ट रहता ही है। और two sides took stock extensive cooperation in addressing the challenges of COVID nineteen, ये सब बातें भी हुई। Medicine supply, equipment supply, technology की सप्लाई, ट्रांसफ़र टी टी, ये सब चीज़ें बात बातचीत हुई। And they agreed to advance the various areas of bilateral cooperation और initiate consultation in the context of India's. तो इंडिया की मतलब जो एस्पिरेशन है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबर बनने की जैसे, या फिर जो अभी हमें सीट मिली है 2021-2022 के लिए non permanent member, and G twenty presidency 2022 and Germany present membership of the UN Security Council and forthcoming presidency of the European Union. तो इन सब चीज़ों पे भी यहाँ पे बातचीत हुई थी। नेक्स्ट है ये वही है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार योजना, cost put at rupees one point five lakh crore. तो नब्बे हज़ार करोड़ जो है यहाँ पे अलग से मतलब इसके लिए निकाले जाएँगे। और doctors are the real heroes of our life today, ठीक है। तो यही है फ़र्स्ट जुलाई को डॉक्टर विधान चंद्र रॉय। ये कौन थे यहाँ पे, legendary physician, philanthropist and second chief minister of West Bengal, ठीक है। तो ये न्यूज़ वहाँ पे हमने डिस्कस नहीं की थी। तो सेकंड चीफ मिनिस्टर भी थे वेस्ट बंगाल के और इनको भारत रत्न भी मिला था फोर्थ फरवरी 1961 को, ठीक है। इंडियाज़ हाईएस्ट सिविलियन ऑनर होता है Bharat Ratna. Year before his death doctor Roy was hugely popular statesman and renowned physician renowned physician who brought uh, to the realms of medicine and politics. तो इन, इनका जो प्रोफेशन था that was dedicated to medicine, ठीक है। तो अपना पूरा जो जीवन था वो मेडिसिन uh, पे लगा दिया था। नेक्स्ट जो H I V drug not effective for hospitalise COVID patient on ventilators, no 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 on ventilators, not on ventilators sorry. तो जो एंटी रेट्रोवायरल ड्रग है, ठीक है, अभी जो देखा होगा आपने कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स को जो ड्रग मिल रही थी कौन सी, एच I we की ड्रग उनको दी जा रही थी, ठीक है। तो researchers leading the recovery clinical trial in the UK, इन्होंने मंडे को अनाउंस किया कि जो भी कोविड नाइन्टीन के जो पेशेंट हैं, जो हॉस्पिटलाइज हैं और जो वेंटिलेटर पे नहीं है, तो लोपिनावीर और रिटोनावीर, ठीक है, तो वो एच I we को ट्रीट करने के लिए कॉमनली यूज़ होती है और वो इसके ट्रीटमेंट के लिए वो इफ़ेक्टिव नहीं है। तो ये क्या है, lopinavir is a protease inhibitor, the class of drugs approved for treatment of HIV, and ये formulated in combination with another protease inhibitor ritonavir to increase the half life of lopinavir, which is the uh, duration of action of the drug. तो ये चीज़ है, अभी इसको मना किया गया, मतलब इतने ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है तो इसको ऐसे मतलब देना नहीं चाहिए पेशेंट को। Two dead four hospitalise after gas leak in Visakhapatnam pharma plant. तो यहाँ पे बेंजीन जो थी बेंजीन वो गैस लीक हुई है, ठीक है, विशाखापट्टनम में। और अभी एक और न्यूज़ मैंने देखी थी, तमिलनाडु के जो नेवेली लिग्नाइट पावर प्लांट है तो वहाँ पे बॉयलर ब्लास्ट हो गया है, फाइव डेड और सेवनटीन इंजर्ड हो गए। सेकंड एक्सप्लोजन हुआ है सिंस मार्च। वैसे तो अभी बीच में कोई ये गैस लीक वाले जो होते रहते हैं इंसिडेंट है ना, ये, लेकिन जो अगर बड़ा जिसे बोल रहे हैं सबसे ज़्यादा तो ये है, at least five people are reportedly dead and the blast occurred in unit five plant two. तो ये भी है बॉयलर में ब्लास्ट। अभी डिटेल अभी इसकी पूरी नहीं आई है कि कैसे हुआ क्या हुआ है, लेकिन देखेंगे हम, ठीक है, क्या है। And the five were killed were contractual workers he. So second blast है जो अभी पॉलीमर uh, था, पॉलीमर इंडस्ट्री, तो वहाँ पे हुआ था, ठीक है, पॉलीमर प्लांट में। नेक्स्ट देख लेते हैं। तो एलजी पॉलीमर के बाद जो ट्रेजेडी हुई थी उसके बाद यहाँ पे विशाखापट्टनम फार्मा प्लांट में ये जो बेंजीन जो बेंजिमिडाजोल जो गैस है ये लीक हुई थी, ठीक है, from a reactor at pharmaceutical manufacturing company in Visakhapatnam. तो ये बेंजीन जो ये गैस होती है, मतलब मेनली यहाँ पे तो अब पता ही चल गया आपको कि ये क्या होता है, एक मेजर इंडस्ट्रियल केमिकल भी होता है जो कोल और ऑयल से ये बना होता है, लेकिन इसके अलावा भी ये नेचुरली अकर्ड सब्सटेंस भी होता है, ठीक है, जो वॉल्केनो और जो फॉरेस्ट फायर होती है उससे प्रोड्यूस होता है। तो इसके बारे में ये ज़रूरी है जानना। नेक्स्ट एडिटोरियल अभी देखते हैं, अगर लास्ट में मतलब ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट ज़्यादा थे नहीं आज, बट ये देख लेते हैं। High tech work for bullet train project to be done by Indian firm firms, तो एक ये न्यूज़ है। The business of Chinese app, तो यहाँ पे चाइनीज़ ऐप्स के बारे में बताया कि इंडिया में इनका क्या क्या बिजनेस था। टिकटॉक, हेलो, ठीक है, टिकटॉक जो है entity called ByteDance India Technology Private Limited together command more than 170 million. और इंडिया क्या था, लार्जेस्ट मार्केट था टिकटॉक का, 611 मिलियन जो डाउनलोड्स हुए थे, मल्टीपल डाउनलोड्स एक व्यक्ति ने किया था, representing nearly a third of the video platform base followed by China और then US, ठीक है, तो ये है। और कंपनी भी थी टिकटॉक की, जब ये हेड है निखिल गांधी, तो वो यही कह रहे हैं कि हम तो सारे सिक्योरिटी क्लॉज वगैरह को फॉलो कर रहे थे, लेकिन फिर भी ऐसे बैन कर दिया। तो वन थाउजेंड एम्प्लॉयज़ भी थे। And ByteDance India however is not owned by a Chinese entity according to corporate structure available on ByteDance website. The parent entity कौन है? बाइट डांस लिमिटेड है, is registered the Cayman Island. ठीक है, तो अभी ये क्लैरिफिकेशन वो दे सकते हैं कि हम तो अब चाइनीज़ एंटिटी रह ही नहीं गए हैं, लेकिन ओरिजिन तो ऐसे चाइना से ही है, तो बैन तो होनी चाहिए। This parent company has five subsidiaries, one of which TikTok limited, ये सारी चीज़ें हैं। ठीक है, then share it है, UC browser and UC news है, क्लब फैक्ट्री, शेन, तो शेन भी है जो जी विन इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, गुड़गांव में इनका ऑफिस भी है और यहाँ पे फिफ्टी एम्प्लॉयज़ भी हैं। Cam scanner which is run by Ints S I G information co limited registered in Shanghai. ठीक है, एंड ये सब चीज़ें। And Covaxin India's COVID nineteen vaccine candidates, the centre drugs standard control organisation ने इसको अलाउड कर दिया है कि ह्यूमन क्लिनिकल ट्रायल के लिए इसका यूज़ हो सकता है। ठीक है, भारत बायोटेक इंडिया कंडक्ट करेगा ह्यूमन क्लिनिकल ट्रायल, किसके साथ मिलके? आईसीएमआर और एनआईवी। आईसीएमआर तो एनआईवी क्या है? नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी। और इस इन्होंने कैसे किया? इन्होंने जो भी नोवल कोरोना वायरस का स्ट्रेन था उसको आइसोलेट किया और जो S from asymptomatic COVID nineteen patient and transfer it to B B I L in early में। ठीक है, तो जो भारत बायोटेक इंडिया है उनको भेज दिया था। एंड यही चीज़ बोला गया, the firm then used it to work on developing an inactivated vaccine. Inactivated vaccine क्या होती है? Vaccine that uses an inactive virus at its high containment facility in Hyderabad. फिर Covaxin then underwent pre clinical testing on animals. ऐसा नहीं है कि पहले सी, सीधा ही उन्होंने सी डी एस सी ओ को भेज दिया है, पहले उन्होंने एनिमल्स जो गोयना पिग्स हैं, माइस हैं, उन पे देखा, उसके बाद ही यहाँ पे ह्यूमन ट्रायल्स के लिए आगे स्टेप लिया गया है। And what does the approval mean for India? The drug controller general of India who head C D S C O has given B B I L approvals for phase one and phase two clinical trials. ठीक है, तो अभी जो है इंडिया में मतलब डोमेस्टिकली फाइनलाइज ये हो जाएगी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए, अगर ऐसा बोला जा रहा है तो काफ़ी बड़ा ये स्टेप होगा। And how many stages of testing will follow, तो काफ़ी ज़्यादा होगी। सबसे पहले जो फोर स्टेजेस होती हैं, सबसे पहले प्री क्लिनिकल टेस्ट होता है, फिर ending with phase third and बहुत सारे जो थाउजेंड ऑफ पेशेंट्स हैं उन पे ये किया जाएगा। After approval from the regulator the firm has to continue monitoring the use of its vaccine, कि कैसा उन पे असर पड़ रहा है, वो सर्विलेंस जो डिटेल्स हैं वो रखी जाएंगी, पोस्ट मार्केटिंग डिटेल्स भी रखी जाएंगी। तो phase one phase two trial जो होगा जुलाई में होगा, but has not yet finalise the full timeline for testing and seeking final approval. Then इसके अलावा भी कोई इंडियन कंपनीज थी जो कोविड वैक्सीन बना रही हैं, ठीक है, तो वर्क कर रही हैं, तो ये थी ज़ायडस कैडिला और Serum Institute of India and since earlier this month Panacea Biotec. तो इन्होंने भी मतलब प्री क्लिनिकल स्टेज में जो पहली स्टेज है और अभी तक मतलब वो अप्रूवल इनको नहीं मिला है। How does Covaxin compare with other तो ये चीज़ बोला है कि Covaxin has reached a more advance stage of testing than the other two vaccine B B I L is developing through global collaboration ठीक है तो बाकी के जो भी हैं, जैसे जो ग्लोबल रेस में कौन है the front runner है एस्ट्राजेनेका की whose candidate C H A D O X one S with the University of Oxford is already at the stage of phase third तो ये हमसे काफ़ी ज़्यादा आगे हैं। और इसके अलावा जो Serum Institute has an agreement to manufacture is this vaccine and Moderna is close to beginning phase third trials ठीक है तो मॉडर्ना भी फ़ेज़ थर्ड में चली गई है। It's L N P encapsulated M R N A vaccine तो ये इसका नाम है। और बाकी जो कोवैक्सीन है which is not listed among the vaccine being tried globally at least six other candidates are in phase one to two trial and another five are in phase one trials globally तो ये चीज़ है। नेक्स्ट है Europe reopens its border to fourteen nation but not to USA India और यहाँ पे है citizen from the following countries will be allowed into EU twenty seven members and four other nation in Europe visa free Schengen travel zone ठीक है? ये सारी कंट्रीज़ यहाँ से मतलब आ सकती हैं। और नेक्स्ट जो यहाँ पे न्यूज़ है new strain of swine flu virus spreading to humans in China तो एक एच वन एन वन जो स्वाइन फ्लू वायरस है is spreading silently in workers on pig farms ठीक है? तो जो पिग फार्म्स में जो वर्कर्स काम करते थे उनमें ये पॉजिटिव पाया गया है, वो सब पॉजिटिव पाए गए हैं। And China and should be urgently control to avoid another pandemic तो जो एच वन एन वन है is highly transmissible and spread around the world in 2009 इस टाइम पे भी मतलब काफ़ी ज़्यादा लोगों की मौत हो गई थी, दो लाख पचासी हज़ार people were died and the newer strain जो इसका नया स्ट्रेन जो डेवलप हुआ है वो क्या है? Known as G four E A H one N one has been common on China's pig farm since 2016 and replicates efficiently in human airways. ठीक है तो ये चीज़ बोला गया, अभी ये आ सकता है। G four viruses have all the essential hallmarks of a candidate pandemic virus और ये चीज़ है, ठीक है। नेक्स्ट है China passes new security law with sweeping powers over Hong Kong तो चाइना ने जो भी मतलब हांगकांग हांगकांग में जो प्रोटेस्ट चल रहे थे उनको दरकिनार करके वहाँ पे फाइनली जो नेशनल सिक्योरिटी लॉ है वो पास कर दिया है। और हांगकांग किसमें चलता था? वन नेशन टू सिस्टम पे, ठीक है। उनका जो स्पेशल ऑटोनोमस रीजन था वहाँ पे वो अपने अकॉर्डिंग लॉ वगैरह बनाते थे, लेकिन अभी ये क्या कर दिया है चाइना ने? The law will establish a new security agency in Hong Kong to enforce the security restrictions, ठीक है? And Beijing will create its own separate security arm in the city. तो बीजिंग अपनी एक सेपरेट सिक्योरिटी आर्म वहाँ पे बना देगा, empower to investigate special cases and collect intelligence. तो वहाँ की जो uh, um, कौन है? मिनिस्टर है तो उन्होंने Carrie Lam Hong Kong top official है तो उन्होंने बोला है कि the law will target only an extremely small minority of illegal and criminal acts and activities ठीक है? और कल क्या था? कल जुलाई फ़र्स्ट को जुलाई फ़र्स्ट से पहले ही ये क्यों कर दिया गया? क्योंकि थर्टी जून को हांगकांग को हैंडओवर किया गया था ब्रिटेन के द्वारा चाइना को 1997 में, ठीक है? तो which regularly draws pro democracy protest तो इस वजह से ये कल ही उन्होंने ये कर दिया था पारित। नेक्स्ट जो है lockdown hits biz activity में core sector output shrinks 23.4 percent तो कोर सेक्टर आठ कोर सेक्टर जो है उनमें लगातार कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है। और कौन कौन से है core sector? Coal, crude oil, natural gas, refinery products, fertilizer, steel, cement and electricity, ठीक है? तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा coal, crude oil, natural gas, refinery products, fertilizer, steel and cement, electricity. तो ये है और ये आईआईपी में जो industrial index of industrial production होती है तो उसमें फोर्टी परसेंट ये क्या करते हैं, forty point two seven percent contribution इसका रहता है। और यहाँ पे मतलब फर्टिलाइज़र को छोड़ के बाकी सब में कॉन्ट्रैक्शन ही देखने को मिला है। और सबसे पहले जो आईआईपी मतलब जो uh, किया जाता था वो बेस ईयर उसमें टू थाउज़ेंड फोर फाइव को रखा गया था, लेकिन टू थाउज़ेंड सेवनटीन में ये चेंज करके इसको कितना कर दिया गया, टू थाउज़ेंड इलेवन से ट्वेल्व कर दिया गया था, ठीक है। और सी एस ओ जो है इसे निकालता है ministry of statistics and programme implementation के अंतर्गत सी एस ओ के द्वारा ये इंडेक्स रिलीज़ की जाती है हर मंथ। नेक्स्ट जो है वो देख लेते हैं, L N T flags off final assembly cryostat for twenty billion dollar fusion reactor, ठीक है। तो ये uh, क्या है, I T R's cryostat contract for the world largest experimental thermonuclear fusion reactor in Cadarache as it was considered a too risky a bit. तो यहाँ पे मतलब एक लोकेशन है कैडराच इन फ्रांस, ठीक है। तो ये क्या है, जो गुजरात की कंपनी है एल एन टी, ठीक है, एल एन टी गुजरात, तो इनके द्वारा ये बिल्ड किया गया क्या? क्रायोस्टैट, ठीक है। Cryostat the largest stainless steel high vacuum high vacuum pressure chamber to Cadarache in France. तो ये हमने इसके लिए ऑलरेडी मतलब क्या कर दिए थे, डिलीवर कर दिए थे, जो बेस सेक्शन है, लोअर सिलेंडर है, अपर सिलेंडर है for the cryostat. And the cryostat function is to provide cooling to the fusion reactor and to keep very high temperature at its core under control, ठीक है। तो अभी आपको पता है कि ऐसा एस्टिमेशन भी हुआ था कि दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक, मतलब दो हज़ार चालीस तक काफ़ी ज़्यादा हमारी जो पॉपुलेशन है वो बढ़ जाएगी। तो पॉपुलेशन बढ़ेगी तो हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी नीड्स हैं वो भी बढ़ेंगी, है ना। तो इस वजह से हमें मतलब अभी तो चल रहा है वैसे सारा काम, जैसे सोलर एनर्जी है, विंड एनर्जी है, लेकिन फिर भी हमें जो फोकस करना है वो किसमें करना है, सोलर एनर्जी पे मतलब ज़्यादा फोकस करना है, फ्यूज़न पे फोकस करना है, सन पे, ठीक है। तो इस वजह से ये इस पे स्टार्ट किया जा रहा है। And it was conducted in collaboration with seven countries including India and the project outlay is around twenty billion dollar, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा कॉस्टलीस्ट ये प्रोजेक्ट है। L N N T and heavy engineering what the contract from I T R India wing of the department of atomic energy. और दूसरी चीज़ ये कि this is the first time a 500 megawatt reactor has been built which is the commercial demonstration of fusion power ठीक है तो फ्यूजन पावर का कमर्शियल डिमॉन्स्ट्रेशन ही होगा। फ्यूज़न और फिजन में भी डिफरेंस पता होना चाहिए। फिजन में क्या होता है कि जब जो न्यूक्लाइज होते हैं एटॉमिक न्यूक्लाइज वो स्प्लिट होते हैं, ठीक है, ये होता है फिजन। और फ्यूज़न में क्या होता है, जब एमालगमेट होते हैं, दो जो न्यूक्लियाई होते हैं वो क्या होते हैं, मर्ज होते हैं, ठीक है। तो तब तो इसी पे मतलब बोला जा रहा है, ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। ये I T E R के बारे में बताना चाहिए, international thermonuclear experimental reactor, nicknamed as miniature sun. ITER is the largest plasma based fusion reactor ever built and सबसे ज़्यादा कॉस्टलीस्ट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि टेक्नोलॉजिकल प्रोजेक्ट है of the twenty first century with an estimated construction cost of twenty five billion dollar and the project site is located in Cadarache, southern France में ये है। और जो थर्मोन्यूक्लियर है वो इंडिकेट करता है न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन को, ठीक है। और बाकी ये सारी इंडिया ने जो ज्वाइन किया था सेवन मेजर पार्टनर्स के साथ 2005 में, और construction of the I T R tokamak complex was started उस टाइम पे 2013 में। और जो सेवन मेजर पार्टनर्स है वो कौन कौन से, India, USA, EU, Russia, China, Japan and South Korea, ठीक है। तो ये सेवन पार्टनर्स हैं, ये कॉन्स्टिट्यूट करते हैं about fifty percent of world population, about eighty five percent of world GDP। तो ये इंपॉर्टेंट था इनका जान, मतलब इतना बातें जानना। बाकी जो है mechanism of nuclear fusion in the sun, ये भी पता होना चाहिए कि सन जो होता है वो किससे कंपोज होता है, hydrogen seventy five percent, helium twenty five percent and smaller amount of oxygen, iron, neon, nitrogen, silicon. और massive nuclear fusion reactor like all the other stars, ये भी है। और सबसे पहले क्या होता है, जो रिएक्शन होता है वो नेबुला से शुरू होता है। Nebula a cloud of gas and particles बोला जाता है, a collapsed under its own gravitational force forming a big ball of hot plasma. उसके बाद क्या होता है, सन का जो कोर होता है वो hottest and has high pressure which makes the hydrogen atoms collected at the centre to fuse together to form helium, ठीक है। तो हीलियम बनने के लिए ये एक तरह से कलेक्टेड हो जाते हैं जो हाइड्रोजन के एटम्स होते हैं, एंड एटम्स फिर ये क्या करते हैं, रिलीज सोलर सोलर एनर्जी, ठीक है, सोलर एनर्जी को रिलीज करते हैं। Two hydrogen atoms fuse to form one helium. तो that is it, thank you, have a nice day and please do like, share and subscribe to our channel. Thank you.